नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। आज की स्टोरी है, पति के मरने के बाद कांता ने अपनी बेटियों को भीख मांगने पर लगा दिया। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। अरे ओ कांता, दिन चढ़ गया है, अभी तक तुमने नाश्ता नहीं दिया। कितनी बार कहा है कि मुझसे भूख बर्दाश्त नहीं होती है, मैं शुगर की रोगी हूँ। कांता की सास बुधिया देवी ने कमरे में घुसी हुई बहू को आवाज़ लगाई थी, जो पिछले एक घंटे से कमरे से बाहर नहीं निकली थी। वहीं से कांता देवी की चिंगाड़ती हुई आवाज़ आई, सब्र कर लो माँ, नाश्ता आधा घंटा नहीं मिलेगा तो तू मर नहीं जाएगी। बहू की तेज ज़ुबान से बुद्धिया देवी हमेशा गुस्सा ही रहती थी। बेटा दमे का रोगी था और इसी रोग से एक साल पहले ही उसका देहांत हो चुका था। बहू की ज़ुबान की तेज़ी वो कई साल से सुनती चली आ रही थी। जब से बेटी की शादी हुई थी, कांता ने सास का और पति का भी लिहाज नहीं रखा था। शादी से पहले ही मोहन को दमे का रोग था। उसकी शादी के कुछ दिनों बाद जब उसकी सांस बुरी तरह से फूलती तो कांता उसके साथ साथ दूधिया देवी को भी कोसने लगती थी कि अपना बीमार बेटा मेरे पल्ले बाँध दिया है, मेरी ज़िंदगी तो बर्बाद करके रख दी है। हालाँकि उस समय मोहन नौकरी भी करता था, घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, लेकिन कांता ने कभी भी मोहन की कदर नहीं की, सास के साथ भी अच्छा रिश्ता नहीं रखा था। और इसके बाद जब उसके घर में दो बेटियाँ हो गई तो बेटियों को भी बुरा भला कहती रहती, यही कहती कि मेरी किस्मत ही खराब थी, बीमार पति ने तो मुझे एक बेटा तक ना दिया, दो दो बोझ मेरे सिर पर डाल दिए, अब मैं इनका बोझ उठाऊं या फिर बीमार पति का। दोनों बेटियाँ सात और नौ साल की हो चुकी थी जब मोहन की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब रहने लगी और एक दिन वो इसी बीमारी की हालत में दुनिया से चला गया। हैरत की बात ये थी कि उस दिन भी उसने एक आँसू तक नहीं बहाया था, बल्कि चुपचाप एक कोने में बैठी रही, ठुकुर ठुकुर आने जाने वाले लोगों को देखती रही। औरतें उसके पास आकर अफसोस करती, उससे कहती, हाय भरी जवानी में विधवा हो गई, लेकिन उसकी आंख से एक आँसू नहीं निकला था। बुधिया देवी रो रो कर बेहाल थी, लेकिन जब बहू को देखती तो दिल जलकर राख हो जाता, जिसने पति की मौत पर एक आँसू भी नहीं बहाया था। बुधिया देवी दिल में यही सोचती थी कि शायद ये खुश है कि बीमार पति से इसकी जान छूट गई, लेकिन बुधिया देवी तो माँ थी, इसीलिए बेटे का दुख दिल को लगाए रखती थी। अपनी पोतियों से बहुत प्यार करती थी, कहती थी कि तुम दोनों में मुझे मोहन दिखाई देता है। लेकिन कांता का व्यवहार अपने बेटियों के साथ भी अच्छा नहीं था। कांता शायद दुनिया की पहली माँ थी जिसे अपनी बेटियों से प्यार नहीं था, मगर दादी पोतियों पर जान छिड़कती थी। शुरू शुरू में तो मोहल्ले वालों ने बहुत ख्याल रखा, घर में राशन भी डाल देते थे, कहीं कभी कोई खाना बनाकर भेज देता, क्योंकि बुद्धिया देवी का स्वभाव बहुत ही अच्छा था। मोहल्ले वालों से उसने बहुत बनाकर रखी थी, लेकिन कांता ने किसी को भी मुंह नहीं लगाया था। जब पड़ोसियों ने भी हाथ खींचना शुरू किया तो कांता पहले से पहले तो सोच में पड़ गई, क्योंकि खुद भी अनपढ़ गंवार थी, कोई हुनर भी नहीं आता था। घर के कामकाज भी बेमन से किया करती थी। लेकिन अब तो सारा जमा पूंजी भी खत्म हो चुकी थी। समझ नहीं आ रहा था कि घर का खर्चा किस तरह से चलाया जाए। बुद्धिया देवी इन दिनों बहुत परेशान थी। उन्हें घुटनों का रोग था, इसीलिए कोई भी काम करना उनके लिए मुश्किल था। वो तो पोतियों का हाथ पकड़कर सहारे से वॉशरूम तक जाती थी और वापस फिर अपने पलंग पर बैठ जाती और वहीं वो सोती थी। घर में दो ही कमरे थे, एक कमरा कांता का था जहां वो अपनी बेटियों के साथ सोती और दूसरा ड्राइंग रूम के तौर पर सजा के रखा था। कोई मेहमान आता तो वहां बैठ जाता। अब तो जैसे भूखे रहने की नौबत आ गई थी। बच्चियां भूख से बिलबिलाती तो माँ परवाह नहीं करती। घर में जो रूखी सूखी रोटी होती खा पी कर वो अपने कमरे में लेट जाती। दादी और पोतियां दोनों रोती रह जाती। आज भी सुबह सुबह बुद्धिया देवी ने कांता को आवाज लगाई थी कि नाश्ते में कुछ है तो दे दो, लेकिन हैरत से उनकी आंखें खुली की खुली रह गई जब कमरे का दरवाजा खुला। दोनों बच्चियों ने फटे पुराने कपड़े पहन रखे थे, दोनों के बाल बिखरे हुए थे और दोनों के गाल लाल थे। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने थप्पड़ दे मारा हो और वो हिचकियों से और सिसकियों से रो रही थी। ये देखकर बुद्धिया देवी कांता से कहने लगी कि बच्चियों को क्या हुआ है और इनका ये क्या हुलिया बना रखा है, फटे पुराने कपड़े क्यों पहनाए हैं। कांता कहने लगी, आज के बाद ये कमाएंगी और हम खाएंगे। ये सुनकर बुद्धिया देवी परेशान हो गई। वो कहने लगी, क्या मतलब है तुम्हारा, मासूम छोटी बच्चियों से क्या घर के काम काज करवाओगी? तो वो कहने लगी, ना माँ, काम नहीं करवाऊंगी, ये लोग भीख मांगेंगी। ये सुनना था कि बुद्धिया गुस्से से बहू से कहने लगी, खबरदार जो तुमने मेरी पोतियों को भीख मांगने की आदत डाली। तुम हट्टी कट्टी हो, लोगों के घर जाकर नौकरी करो तो अच्छे पैसे कमा सकती हो। वो कहने लगी, मैंने ठेका नहीं ले रखा, पहले तुम्हारे बीमार बेटे को संभालती रही और अब तुम्हारी इन पोतियों को खाना खिलाने के लिए मैं दूसरों के घर में बर्तन मांजूं, मैं तो बैठ कर खाऊंगी। ये कहकर उसने दोनों बेटियों का हाथ पकड़ा और घर के दरवाजे से बाहर धकेल दिया। दोनों बच्चियां गिरते गिरते बची थी। कांता कहने लगी, जब तक पैसे ना मिले वापस आने की ज़रूरत नहीं है। जाओ जाके भीख मांगो और खबरदार जो तुम लोगों ने अपने आँसू साफ किए। तुम इन आंसुओं को बहने देना, जब तक ये आँसू बहेंगे तब तक तुम लोगों को पैसे मिलेंगे, भीख मिलेगी और अगर तुम लोग खाली हाथ वापिस आई तो तुम लोगों का वो हाल करूँगी कि अपने चेहरे भी पहचान नहीं पाओगी। दोनों बेटियाँ डरी सहमी हुई घर से बाहर निकल गई। बुद्धिया देवी कहने लगी, ये क्या किया तुमने, क्या गजब कर दिया है तुमने। अरे तुम्हारे जैसी माँ मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखी। माँ तो बच्चियों की खुशियों के लिए सारी मुश्किलें अपने ऊपर डाल लेती है ताकि उसके बच्चे कहीं भूखे ना सो जाए। मेहनत करती है, मजदूरी करती है। मैंने बहुत सी औरतें देखी है जो ईंटें उठाती है, पत्थर उठाती है और अपने बच्चों को घर आकर खाना भी पकाकर अपने हाथों से खिलाती है। तुम कैसी माँ हो? वो कहने लगी कि मैं ऐसी ही हूँ, अगर मैंने इन पर तरस खाया तो फिर लोग इन पर तरस नहीं खाएँगे और मैं क्यों बाहर जाकर कमाऊं जब ये दोनों मौजूद है। ये रोएँगी, भीख मांगेगी तो लोगों को तरस आएगा और वो इन्हें पैसे देंगे, फिर ही तुम्हें नाश्ता मिलेगा। माँ, अगर तुम मेरे मामले में बोली या तुमने मुझे अपनी पोतियों की मोहब्बत में सताया तो याद रखना, खाना नहीं दूँगी तुम्हें। गुस्से से यह कहते हुए कांता अपने कमरे में चली गई। बुद्धिया देवी की आँखों से टिप टिप आँसू बहने लगे। वो तो सोच भी नहीं सकती थी कि माँ का ऐसा भी कोई रूप हो सकता है। पूरा दिन बुद्धिया देवी का दिल बड़ा परेशान रहा। बार बार उनका ध्यान बच्चियों की तरफ जाता था। वो मासूम सी बच्चियाँ थी, वो तो आज तक कभी दरवाजे के पास भी खड़ी नहीं हुई थी और माँ ने कैसे बेदर्दी से दोनों को बाहर धकेल कर फेंक दिया। पता नहीं वो कहाँ गई होंगी। कभी वो सोचती कि कहीं रास्ता ही ना भूल गई हो, पता नहीं मेरी बच्चियाँ कहाँ गई होंगी। बुद्धिया देवी की आँखों से आँसू बह रहे थे। वो बड़ी मुश्किल से उठी और धीरे धीरे चलते हुए मेन दरवाजे तक पहुँची। दरवाजे की कुंडी खोली और दाएँ बाएँ गली में देखने लगी कि पोतियाँ पता नहीं किधर है, वो किधर चली गई है। दोपहर का समय था और मई का महीना। सख्त गर्मी में मेन गेट तक आते ही बुद्धिया पसीने से भीग चुकी थी और तपती धूप में कांता ने दोनों बेटियों को चप्पल तक पहनने नहीं दिए थे। नंगे पैर ही उन्हें बाहर भेजा था। बुद्धिया देवी की आँखों में आँसू थे। एक दो घंटे वो दरवाजे पर खड़ी अपनी पोतियों का रास्ता तकती रही। दिल में बार बार यही प्रार्थना करती रही कि वो कहीं से जल्दी सुरक्षित घर आ जाए, कोई मासूम बच्चियों को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। जैसे ही शाम हुई तो बुधिया देवी घर पर बने मंदिर में बैठकर प्रार्थना करने लगी कि उनकी पोतियां ठीक ठाक घर वापस आ जाए। जैसे जैसे अंधेरा छाने लगा, बुधिया देवी परेशान सी हो गई थी। अब तो काफी अंधेरा होने लगा था, लेकिन दोनों पोतियों का कुछ पता न था। इससे पहले कि वो पलंग से उठकर दोबारा मेन गेट तक जाती, दरवाजा खुला था क्योंकि दरवाजा लॉक नहीं था। दोनों पोतियां घर में आई। प्यास के मारे उनके होंठ सूख रहे थे और वो बिल्कुल निढाल सी थी। उनकी हालत देखकर बुधिया देवी का कलेजा पसीज के रह गया। जल्दी से अपनी बाहें फैलाई, दोनों पोतियां रोती धोती दादी के गले लग गई। कांता कमरे में थी। जब उसने अपनी बच्चियों की आवाज़ सुनी तो दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई। बुधिया देवी को लगा कि शायद माँ इनको सीने से लगाएगी और उसे अपनी गलती का एहसास हो गया होगा कि उसे बच्चियों को इस तरह अकेला नहीं भेजना चाहिए था। लेकिन बुधिया देवी की सोच एकदम गलत साबित हुई जब कांता ने कहा कि ये रोना धोना बाद में मचाना, पहले यह बताओ कि पैसे कितने लाई हो। उसने दोनों बेटियों से कड़े स्वर में पूछा था। दोनों ने पैसे अपनी माँ को पकड़ा दिए जो कि दो सौ रुपये थे। ये देखकर वो कहने लगी कि बस इतने ही पैसे लेकर आई हो, इतने पैसों में मैं क्या करूँगी, खाना बनाऊंगी या बिजली का बिल दूंगी? इन पैसों से कुछ नहीं होता। तुम लोगों को समझाकर भेजा था ना कि रोना धोना करना ताकि लोगों को तुम पर तरस आए, तभी वो तुम लोगों को पैसे देंगे, लेकिन तुम लोगों ने तो किसी के सामने हाथ ही नहीं फैलाया। कांता की बड़ी बेटी कहने लगी कि माँ, हमें दादी ने हमेशा यही सिखाया है कि जब इंसान भगवान के सामने हाथ फैलाता है और उससे मांगता है तो उसे किसी से भी मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। वो कहने लगी कि हमने तो अपने भगवान से ही मांग मांगा कि हमें पैसे दे दो, वरना माँ हमें रोटी नहीं देगी, और लोगों ने खुद पे खुद पैसे देने शुरू कर दिए थे। ये सुनना था कि कांता को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगा। वो कहने लगी कि अगर बिना मांगे ही तुम लोगों को दो सौ रुपये मिल सकते हैं तो अगर तुम लोग पैसे मांगती तो ज़रूर तुम लोगों को और भी पैसे मिलते। फिर कांता कहने लगी कि आज मैं तुम लोगों को रोटी नहीं दूंगी। यह सुनकर बुधिया देवी को बहुत गुस्सा आया। वो कहने लगी कि बच्चियां भूखी प्यासी सुबह की गई है, तुम्हारा दिल इतना पत्थर कैसे हो सकता है अपनी औलाद के लिए? तो हर माँ का दिल नरम होता है। वो कहने लगी कि तू चुप कर बुढ़िया। ये कहकर कांता कमरे में चली गई। पैसे अब उसके हाथ में थे। दोनों बेटियां दादी के पास आ गई। कहने लगी, दादी माँ भूख लगी है, माँ रोटी नहीं पका कर देंगी।
वह कहने लगी, ऐसा करो, मुझे सहारा दो, मैं किचन में जाकर तुम लोगों के लिए कुछ बनाती हूँ। बड़ी मुश्किल से बुधिया देवी ने हाँफते हाँफते दो रोटियाँ पकाई थी। दोनों पोतियों ने सूखी रोटी पानी के साथ खाकर भी भगवान का धन्यवाद किया था। फिर बुधिया देवी उन्हें बताने लगी कि सब्र करने वालों को भगवान पसंद करता है, लेकिन वह नहीं जानती थी कि इन बच्चियों की माँ हर रोज उनके साथ ऐसा ही व्यवहार करेगी। दोनों बच्चियों को मई के गर्म मौसम में कांता फटे पुराने कपड़े पहनाकर भीख मांगने के लिए भेज देती थी और उन्हें भीख मांगने से पहले वो मारती थी ताकि बच्चियों के चेहरे पर निशान पड़ जाए और लोग तरस खाकर ज़्यादा से ज़्यादा पैसे दे। दोनों बच्चियाँ रोती बिलखती हुई घर से बाहर निकल जाती और मेन सड़क पर जाकर दोनों बच्चियाँ रोते हुए लोगों के सामने हाथ फैला फैला कर पैसे मांगने लगी। बुधिया देवी को कांता पर बड़ा गुस्सा आता था कि ये कैसी माँ है, ये अपनी बच्चियों पर जरा भी तरस नहीं खाती। ना ही इसने कभी अपने पति की ज़िंदगी में उस पर तरस खाया था। घर का कोई भी काम नहीं करती थी। बुधिया देवी बड़ी मुश्किल से लंगड़ा लंगड़ा कर चलती थी और घर में जो भी रूखी सूखी रोटी होती खुद ही गर्म करके खा लेती थी और बच्चियों के लिए भी वो आँसू बहाती। कभी कभी अपने आप को कोसने लगती कि वो क्यों इतनी बेबस और मजबूर है। काश कि उसकी सेहत अच्छी होती तो वो लोगों के घर में खुद काम कर लेती। उसने अपने पति के देहांत के बाद भी लोगों के घर में नौकरी करके अपने बेटे को पाला था। जैसे ही बेटा बहुत बड़ा हुआ, काम काज करने लगा तो ही जाकर बुधिया देवी की ज़िंदगी में कुछ सुकून आया था। लेकिन बेटे की बीमारी की वजह से वो परेशान रहने लगी थी। उसे दमे का रोग हो गया था और वो खुद भी बीमार रहने लगी थी। बेटा अपना इलाज तो करवाता था, लेकिन अपने सारे काम खुद नहीं कर सकता था। बुधिया देवी को लगा कि बहू आएगी तो बेटे का ख्याल रखेगी तो वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा, लेकिन कांता ने आते ही ना तो पति की सेवा की और ना ही घर संभाला, बस खाना पका देती थी और घर की सफ़ाई जैसे तैसे कर देती थी। हर समय मोहन को ताने मारती थी कि तुम बीमार थे और तुम्हारी माँ ने मेरी ज़िंदगी भी बर्बाद कर दी। बुधिया देवी ने आज तक कभी भी बहू के साथ सास जैसा व्यवहार नहीं रखा था, लेकिन कांता दिल की बड़ी कठोर थी। उसे तो अपनी बेटियों पर भी तरस नहीं आता था और बुधिया देवी को इस पर हैरत होती थी कि औरत चाहे जैसी भी हो, माँ बन जाने के बाद अपने बच्चों के लिए सारे कष्ट उठा लेती है और ये कैसी माँ थी जो कड़ी धूप में अपनी बच्चियों को बिना नाश्ता दिए उन्हें बाहर भीख मांगने के लिए भेज देती थी। अभी बच्चियों को गए हुए दो ही घंटे गुजरे थे, तभी अचानक से दरवाज़ा बड़ी ज़ोर से धड़धड़ाया। कांता तो अपने कमरे में जाकर शायद सो चुकी थी। बुधिया देवी ने बड़ी मुश्किल से उठकर जब दरवाज़ा खोला तो बड़ी पोती बड़ी घबराई हुई खड़ी थी, वो रो रही थी। बुधिया ने कहा कि क्या हुआ तुम्हें और छोटी बहन कहाँ है? तो वह कहने लगी, दादी वो सड़क पर बेहोश हो गई है। यह सुनना था कि बुधिया देवी चिल्ला चिल्ला कर कांता को कमरे के बाहर से पुकारने लगी। कांता शायद नींद में थी। उसने दरवाज़ा खोला तो कहने लगी कि क्या बात है, क्यों चिल्ला चिल्ला कर पूरा घर सिर पे उठा रखा है? बुधिया कहने लगी कि तुम्हारी छोटी बेटी वहाँ सड़क पर बेहोश हो गई है। बड़ी वाली रोए जा रही, छोटी बहन भूख और प्यास की वजह से गर्मी की तेज़ी बर्दाश्त ना करते हुए सड़क पर ही बेहोश हो गई है। कांता कहने लगी कि ये तो और भी अच्छी बात है कि वो बेहोश हो गई है, तो तुम लोगों से रो रो कर ये बोली बोलो कि तुम्हारी बहन बेहोश हो गई है, इसने दो दिन से कुछ नहीं खाया है, भगवान के लिए हमें पैसे दे दो। बुधिया देवी तो सोच भी नहीं सकती थी कि कांता इतनी कठोर हो जाएगी। उसे जरा भी दुख नहीं हुआ कि उसकी छोटी बेटी सड़क पर बेहोश पड़ी है। उसे यह था कि पैसे ज़्यादा मिलेंगे। बुधिया देवी कांता से कहने लगी कि जाकर अपनी बेटी को घर लेकर आओ, ये ना हो कि उसे कुछ हो जाए। तो वह कहने लगी, कुछ नहीं होगा, ये बेटियाँ बहुत ढीठ होती है, इतनी जल्दी मरती नहीं है कि जान छोड़ दे। ये कहकर उसने अपनी आने वाली जवाई को रोका और कमरे में चली गई। बुधिया लंगड़ाते लंगड़ाते बड़ी पोती के साथ मैन सड़क पर पहुँची थी, जहाँ बच्ची के आसपास बहुत से लोग खड़े थे। बुधिया को देखकर कहने लगे कि आपको शर्म नहीं आती, इतनी छोटी सी बच्ची को भीख मांगने के लिए भेजा हुआ है और वो बेहोश हो गई है, वो क्या जवाब देती। उसने मोहल्ले के एक आदमी से कहा कि इसे गोद में उठाकर मेरे घर छोड़ दो, मैं खुद भी घुटनों के दर्द से परेशान हूँ, बच्ची को गोद में नहीं उठा सकती। तो एक लड़के ने बच्ची को गोद में उठाया और घर तक पहुँचा दिया। बुधिया देवी रोए जा रही थी। बच्ची को अपने पलंग पर लिटाकर बड़ी पोती से कहने लगी, जाओ पानी लेकर आओ। बड़ी पोती पानी लेकर आई तो उसने छोटी पोती को चम्मच से पानी पिलाया। कुछ देर के बाद जाकर उसकी आँखें खुली थी। उसकी खुली आँखों से आँसू बह रहे थे। वो ये कह रही थी कि माँ मुझे भूख लगी है, मुझे कुछ खाने को दे दो। ये सुनकर बुधिया देवी का दिल पसीज गया। जल्दी से फिर आटा निकाला और पोती को रोटी बनाकर खिलाई। वो भूख की वजह से बेहोश हुई थी। दोनों पोतियों ने खाना खाया और फिर बाहर भीख मांगने के लिए तैयार हो गई। बुधिया ने कहा कि इतनी धूप और गर्मी है, मत जाओ। लेकिन वो कहने लगी कि माँ हमें बहुत मारेगी कि तुम लोग पैसे कमाकर क्यों नहीं लाई। ये कहकर वो बाहर चली गई। बुधिया देवी बेबसी से रोने लगी। उसी शाम को पड़ोस से तीन चार औरतें आई और कांता को बातें सुनाने लगी कि तुम्हें शर्म नहीं आती, खुद तो तुम हट्टी कट्टी जवान जहान हो, लेकिन फिर भी घर में बैठी रहती हो और छोटी बेटियों को कपड़े फाड़कर उनका हुलिया बिगाड़कर उन्हें भीख मांगने के लिए भेज देती हो। क्या तुम्हारे अंदर जरा भी शर्म नहीं है? कैसी माँ हो? इस धूप में हम अपने बच्चों को घरों से बाहर नहीं निकालते कि कहीं इन्हें धूप की वजह से कोई बीमारी न लग जाए और तुम नंगे पैर अपनी बच्चियों को भीख मांगने भेजती हो। वो कहने लगी कि अगर तुम्हें इतना ही तरस आ रहा है तो तुम मुझे महीने का खर्चा दे दो, मैं इन दोनों को घर में बैठा लूँगी। मैं क्यों अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करूँ और लोगों के घरों में काम करूँ, जब ये दोनों बच्चियाँ मुझे शाम तक चार पाँच सौ रुपये कमाकर दे रही है। वो औरतें हैरत से कांता को देख रही थी कि इसे अपनी बेटियों की ज़रूरत ही नहीं और ना ही कोई चिंता थी। कांता कहने लगी कि ये मेरा घर का मामला है, इसीलिए तुम लोग यहाँ से चली जाओ। खबरदार जो दोबारा तुम लोगों ने हमारे घर में कदम रखा तो। समय ऐसे ही बीतने लगा था, बच्चियाँ बड़ी होने लगी थी। एक बार दादी से कहने लगी कि लोग हमें बार बार छूने की कोशिश करते हैं, हमारे साथ छेड़छाड़ करते हैं। ये सुनकर बुद्धिया देवी को कांता पर बड़ा गुस्सा आया था कि इसे जरा भी एहसास नहीं है। जब उसने कांता से इस मामले पर बहस की तो कांता ने सास को भी धक्का देकर पलंग पर बैठाया और कहने लगी, खबरदार जो मेरे मामले में बोली, तुझे रोटी मिल रही है, इसी बात पर शुक्र है कर, चाहे कोई उनके साथ जैसा मर्जी व्यवहार करे, लेकिन ये भीख जरूर मांगेगी। सौतेली माँ भी शायद ऐसा नहीं करती, ऐसी नहीं होती जैसे कांता इनकी सगी माँ होकर इनके साथ करती थी। इसे जरा भी अपनी बच्चियों से प्यार नहीं था, इसे सिर्फ प्यार था तो उनके लाए हुए नोटों से। बच्चियाँ रोज का अच्छा खासा पैसा लाने लगी थी। कांता जब नोट गिनती तो बड़ी खुश होती, लेकिन एक बार जो कुछ हुआ वो बिल्कुल बर्दाश्त करने लायक नहीं था। एक बार जब बच्चियाँ शाम को घर वापस आई तो बड़ी वाली बेटी के कपड़े ज़्यादा फटे हुए थे और उसकी रंगत भी उड़ी हुई थी। वो बहुत ज़्यादा घबराई हुई भी लग रही थी। बुद्धिया देवी की तो उसे देखकर ही जैसे जान निकलने लगी थी। उसके बाल बुरी तरह से बिखरे हुए थे। आते ही वो रोते हुए दादी के साथ लग गई। बुद्धिया देवी ने जब उससे पूछा तो वो कहने लगी कि गली के आवारा लड़के मेरे पीछे पड़ जाते हैं, वो कभी मेरे कपड़े फाड़ देते तो कभी मेरे बाल पकड़कर खींचते हैं और कभी मेरा हाथ पकड़कर मुझे सुनसान गली में ले जाने की कोशिश करते हैं। दादी, मैं अब भीख मांगने नहीं जाऊंगी। ये सुनकर बुद्धिया देवी को कांता पर बहुत गुस्सा आया था। यही बात जब कांता को पता चली तो उसने इस बात की परवाह भी नहीं की कि वो कहने लगी कि मुझे बस पैसे चाहिए, जैसे मर्जी कमाकर लाकर दो। बुधिया देवी ने अगले दिन जब बेटियों को मांगने के लिए भेजने से मना किया तो उसने सास का हाथ पकड़कर पीछे की तरफ मरोड़ कर रख दिया कि मेरे मामले में तुम ना ही पड़ो तो अच्छा है। कांता ने सास को बहुत मारा था, वो बेचारी तो उठने के काबिल नहीं रह रही थी। जब दोनों पोतियों ने दादी का ये हाल देखा तो खामोशी से मांगने के लिए चली गई। कांता बड़े आराम से अपने कमरे में जा चुकी थी। बुधिया देवी ऐसे ही रोते हुए पलंग पर लेट गई। उन्हें अपनी किस्मत पर रोना आ रहा था कि बुरी औरत अगर घर में आ जाए तो घर स्वर्ग से नरक में बदल जाता है और ऐसा ही कुछ उसके साथ भी हुआ था। शाम को जब दरवाजे पर दस्तक हुई कि और कांता ने दरवाज़ा खोला तो सामने अपनी बच्चियों के साथ पुलिस को देखकर कांता के होश उड़े थे। पुलिस वाले बड़े गुस्से में अंदर आया और कांता से कहने लगा, खबरदार जो तुमने छोटी मासूम बच्चियों को भीख मांगने के लिए काम में लगाया तो। जब उसके सामने बुधिया देवी को जख्मी हालत में देखा तो कांता पर बहुत गुस्सा किया कि अगर उसने दोबारा बुधिया देवी पर हाथ उठाया या बच्चियों को भीख मांगने के लिए भेजा तो वो उसे गिरफ्तार करके जेल में बंद कर देंगे। ये सुनकर कांता रोने लगी। सारे मोहल्ले वाले इकट्ठा हो गए। मोहल्ले वालों ने कहा कि ये बहुत खराब औरत है, इसे अपनी बेटियों पर भी तरस नहीं आता। पुलिस वालों ने सारे मोहल्ले वालों से यह कहा कि इनके घर का खर्चा पूरे मोहल्ले वाले मिल, मिलकर उठा ले ताकि मासूम बच्चियों की इज्जत बच सके, क्योंकि अगर पुलिस समय पर ना पहुंचती तो दोनों बच्चियों को कुछ बदमाश लड़के अपनी गाड़ी में बिठाकर ले जाने वाले थे। इस तरह से बच्चियों की इज्जत बर्बाद हो जाती। तमाम मोहल्ले वालों ने उनके घर की जिम्मेदारी उठा ली थी और कांता को भी उसकी बेटियों के साथ जुल्म और ज्यादती करने नहीं देते थे। वो शुरू से ही मतलबी और लालची किस्म की औरत थी जिसे अपने अलावा कुछ भी दिखाई नहीं देता था, यहाँ तक कि अपनी औलाद भी नहीं। लेकिन पुलिस के डर से वो न तो सास को कुछ कहती थी और ना ही अपनी बेटियों को। मोहल्ले वालों ने ही उसकी बेटियों का स्कूल में एडमिशन करवा दिया। बच्चियां अब अपनी दादी के साथ बहुत खुश रहती थी। अब इनकी माँ इन्हें कुछ भी नहीं कहती थी। काश की अनाथ बच्चियों के खर्चे की जिम्मेदारी सारे मिलकर उठा लेते तो छोटे छोटे बच्चों को भीख मांगने की नौबत न आती। तो दोस्तों, इस कहानी को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आपको अगर हमारी आज की कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं ऐसी एक और मोटिवेशनल कहानी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, जय माता दी।